हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल। मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताएं, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि video को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, हम आप सभी लोगों से एक बात कहना चाहती हूँ, यह कि अगर हम सभी भाई बहन एक दूसरे का video, सिर्फ ज़्यादा नहीं, एक video किसी एक व्यक्ति को शेयर कर दें तो उससे हम सभी लोगों का बहुत फायदा होगा। तो हम लोगों में ये कोशिश होनी चाहिए कि आज से ही किसी एक व्यक्ति का video अवश्य शेयर करें। और जब हम प्रतिदिन किसी एक video का, किसी एक व्यक्ति का एक video शेयर करेंगे तो उसका रिजल्ट भी हम लोग देखेंगे कितना अच्छा मिलता है। तो चलिए हम सुनाते हैं एक कहानी। और कहानी क्या है? कहानी है सर्कस की। एक बार की बात है, एक मोहल्ले में सर्कस लगा हुआ था। लोग सर्कस देख रहे थे। वहां पर सर्कस दिखाने वाले के पास दो डंडे लगे हुए थे और उसमें एक पतली सी रस्सी बंधी हुई हुई थी। सर्कस का खेल शुरू होता है। एक व्यक्ति उस डंडे की सहायता से उस रस्सी पर चलता है। धीरे धीरे वह रस्सी पर चलता है, रस्सी पार कर लेता है। इसी तरह एक के बाद एक वह करतब दिखाता है और जैसे जैसे एक नया करतब दिखाता है वैसे वैसे वह रस्सी को और ऊंचा करता जाता है। और देखने वाले लोग बहुत ध्यान से सर्कस देख रहे थे और खुश होकर तालियां बजा रहे थे। उसके करतब कुछ लोग तो उसकी फोटो खींच रहे थे। सभी को बहुत अच्छा लग रहा था। पर एक के बाद एक जैसे ही वह करतब दिखा रहा था तो जब अगला करतब उसने दिखाया तो उसने रस्सी को और ऊंचा कर दिया और उसके बाद वह अपने बेटे को अपने कंधे पर बैठालता और उस रस्सी पर चलने लगता है। जैसे ही वह रस्सी पर चलना शुरू करता है, लोग तालियाँ बजाना बंद कर देते हैं और सभी का मन उस बच्चे पर चला जाता है। हर कोई यह कहता है कि इस बच्चे का क्या होगा, इस बच्चे का क्या होगा। सभी लोग का ध्यान उस सर्कस वाले पर ही केंद्रित था। पर वह धीरे धीरे बचता बचाता उस रस्सी को पार करता है और रस्सी को पार करने के बाद में वह जैसे ही उसने रस्सी को पार कर लिया तो सर्कस का मैदान तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा। तब वह व्यक्ति खुश होकर के लोगों से पूछता है कि क्या यह कर्तव्य मैं दोबारा फिर कर सकता हूँ? लोगों ने तालियाँ बजाते हुए कहा कि हाँ, आप दोबारा फिर कर सकते हैं। वह व्यक्ति फिर पूछता है, क्या आप लोग सच में बता रहे हैं कि यह कर्तव्य मैं दोबारा फिर कर सकता हूँ? तब फिर लोगों ने बहुत ही जोश के साथ कहा कि हाँ, आप दोबारा फिर यह कर्तव्य कर सकते हैं। तब वह व्यक्ति अनाउंस करते हुए बोला कि हम आप लोगों से कुछ कहना चाहते हैं, क्या आप लोग उस चीज़ को पूरा करेंगे? यह सुनकर सभी लोगों ने हाँ में हाथ उठा दिया और कहा कि हाँ, हम लोग पूरा करेंगे। तब उसने कहा, क्या आप सच में जो हम कहेंगे उसको पूरा करेंगे? सभी ने कहा कि हाँ, हम लोग अवश्य पूरा करेंगे। तब उस सर्कस दिखाने वाले व्यक्ति ने कहा कि अच्छा, अगर ऐसा है तो हम आप लोगों से यह कहना चाहेंगे कि कोई भी एक व्यक्ति अपना बच्चा दे दे, इस बार मैं उस बच्चे को अपने कंधे पर बैठाल करके करतब दिखाना चाहूँगा। जैसे ही करतब दिखाने वाले व्यक्ति ने ऐसा कहा तो लोगों में एकदम से सन्नाटा पसर गया। लोगों को शांत देख करके वह कलाकार माइक पर आता है और लोगों से कहता है कि क्या हुआ, अभी तो आप लोगों को मुझ पर भरोसा था, पर सच पूछो तो आप लोगों को मुझ पर पूरा भरोसा नहीं था।
जिसके कारण आप आप लोगों में से कोई, किसी ने भी अपना बच्चा मुझको नहीं दिया करतब दिखाने के लिए। और यह कह करके वह कलाकार अपने बच्चे को लेता है, कंधे पर बैठाल करके फिर से करतब दिखाने लगता है। वह पूरा करतब दिखा करके सफलतापूर्वक नीचे उतरता है और लोगों से कहता है कि अगर हम कोई भी कार्य करते हैं तो जब हम पे पूरा भरोसा होता है तभी हम उस कार्य को सफलतापूर्वक पूरा कर सकते हैं। दोस्तों तो यही चीज़ हम लोग के जीवन पे भी लागू होती है कि हम लोग जो भी कार्य करते हैं, अगर हमें उस पर पूरा भरोसा है, तभी हम उस कार्य को सफलतापूर्वक पूरा कर पाएँगे। और अगर हमको पूरा विश्वास नहीं है तो हम उस कार्य को करेंगे, पर ज़रूरी तो नहीं कि हम उस कार्य को सफलतापूर्वक पूरा कर सकें। दोस्तों, यह रही आज की कहानी। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हम जो भी कार्य करें तो पूरी मेहनत और लगन से करें, जिस पे हमें हंड्रेड परसेंट विश्वास हो कि हम इस कार्य को पूरा करके ही दिखाएँगे। दोस्तों, अब हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली video में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।